असलाम अलेकम दोस्तों मेरा नाम है उमर और आप देख रहे हैं जे भी एमस यूटीब चैनल दोस्तों आज की स्वीडियो में हम आपको टी आर गाडर जिस्ती चादर और एंगल पटी के ताधा तरी रेट्स जो हैं वो अपडेट करने जा रहे हैं हम आपको सीमट और स्टी अनों के वाले से क्या अपडेट है वो भी आपके साथ शेयर करेंगे दोस्तों जैसा कि आपको बता है कि आईरेंड की जो कीमते है यानि लोहे की कीमते है पाकिस्तान में पिछले एक से डेड़ मंत के दुरान काफी ज़्यादा बढ़ी थी और इंक्रीज हुई थी तक्री खुलेगों के साथ से जो अनकी ब्रैंड गांडरैं उनके डेट क्या है जो लोकल में आपका डेट मिलेगा आपको इसके लावा जो आपकी जिस्ती चाहरा इसके प्देरों ब्हुम करेंगे और चलंध विडिव में ईसकेवी Teodzi तो बिज़्य के ब गूगल पर जाना है, jbms.p के लिखना है आपके सामने हमारी ये वेबसाइट आ जागी उदर से आप तमाम जो construction material है टीयर गार्डर हो गया, आपके cement के रेट हो गया, steel के रेट हो गया, ये आपको इस वेबसाइट पर मिलेंगे और दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारा चैनल सबस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज चैनल को सबस्क्राइब करें और अगर आप हमें Facebook पर दें, नमारे पेज को लादमी फालो कीजेगा सबसे पहले मैं बात करूंगा branded TR और गार्डर की TR जो branded है यह आपको तक्रीबन 275 रुपे पर किलो के हिसाब से मिलेगा जो branded TR है और जो आपको branded जो गार्डर है वो तक्रीबन 280-280 रुपे पर किलो के हिसाब से मिलेगा जो आज की तादिन रुडिटरिस के मताबगों रेट्स है इसके लावा अगर आप लोकल में TR लेंगे तो आपको तक्रीबन जो TR है यह 260 रुपे पर किलो के हिसाब से और जो गार्डर है यह 260-270 रुपे पर किलो के हिसाब से मिलेगा अच्छा दोस्तो जो आपका TR और गार्डर होता है तो आप इसको पर किलो के हिसाब से बाई करें फुट के हिसाब से ना बाई करें पर किलो के हिसाब से आपको फायदा रहता है अब बात करते हैं जी कुछ जस्ती चादर की फूलदा जो जस्ती चादर है उसका रेट है जी 340 रुपे पर किलो जिसनी जादर प्राइट है इसका रेड है 325 रुपे पर किलो इसके लावा डेड का जो एंगल है उसका रेड है 270 पर किलो और एक सूतर का जो एंगल है इसका रेड है 272 पर किलो और एंगल जो आदा सूतर का है उसका रेड है 275 पर किलो तो दोस्तों इस तरह अगर आप रेर्स देखे तो इचानक से रेर्स में बहुत जादा जो इजाफा देखने में आथा पिछले दिनों जो 240 से 280 नवे रुपे तक रेर्स पहुंच चुए है अब थोड़े से मज़ीद कम हुए है मिलते हैं नेक्स उडियो में तब तक अपना ख्यार रखिया अलाहाफ़ेज